उत्तर प्रदेश में कम्यूनिटी किचन बहुत फेमस हो रहा है और ना केवल सरकारी प्रपर बलकि लोग अपने इस तर पर भी कम्यूनिटी किचन को शुरू कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में और खास तोर से लखनु रासपास के इलाकों में बड़ी तादाद में लोग जो बाहर से आये थे उनको अलग अलग सेंटर्स पर उनको कुरूंटाइम किया गया है ऐसे मज़रूरत इस बात की होती कि बहुत बड़ी तादाद में खाने की विवस्ता करनी पड़ती तो लोग व्यक्तिकत इसतर पर भी कर रहे हैं बहुत सारे लोगों ने इसको शुरू किया हम इस वक्त जहां मौझूद है यह एक कमिल्टी किचन है और यह उत्तर प्रदेश के उप मुखंतरी स्रीकेश्व परसाद मौरिया जी के निर्देशान उत्यार हम लोग गरीबों को सुबह के नास्ते दिन का भोजन और शाम की चाय सबस्तर आपको बताना चाहेंगे कि सुबह के नास्ते में हम लोग ब्रेड मखन दे रहे हैं और कभी कबार हम लोग पूर करने का संकल्ब ले रहे जैसा कि मानी रां मंत्री मोधीजर लिया है कि कोई भी गरीब इस महामारी के दोरान कोई भूंखा ना रहे कि कोई ब्रू कर रहे इस संकल्प को हम लोग जल से पूर में कोशची कर रहे हैं यह बिसिकली मुक्ता यह बहुत यहां का बड़ा मशूर रहा है और यहां पर इसको फिलाल कमूल्टी किचन में इसको तब्दील कर दिया गया है तो यह अलग-अलग व्यवस्था यहां पर की गई आप देख रहें कि इस तरीके से जो है फिलाल लंच पैक तयार हो रहे हैं और खाना भी यहां के शेफ हैं उनसे बात कर लेते हैं कि यह बताईये कि क्या हैम मेरताए जो आप बोदन करवाते हैं जो लोगों को साक कि unfair कि आप लोगों को सुभाश की आप लोग के डाइम कचोड़ी पूरी चोलआ हलू यह देते हैं पर रहें भी दे आखते हैं फर दूपैर में त तो हम इन तस्वीरों में आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो लोग जो इस वक्त खाना खरीद के खाने की सिती में नहीं है या खाना के लिए जिनके पास पैसे नहीं है या दूर किसी दूसरे राजे से आए हैं जैसे अभी अवद शिल्वग्राम में ही वहाँ पर भी सैकड़ों की तादाद में लोगों को कुरॉंटाइन किया गया है तो बहुत बड़ी तादाद में आपने देखा हुआ चार पास दिन पहले जो मज़़ूरों का एक रेला चल उसके बाद दुपहर में लंच, शाम को चाय के साथ थोगा सा स्नैक्स और रात में डिनर ये ववस्थाए की गई है और अलग-अलग वहानों से इसको पहुचाया जा रहा है अलग-अलग स्थानों पर आपको हम भी दिखाएंगे कि किस तरीके से एक जो भोजन है वो डिस आरकिये जा रहे हैं कस और भी तस्फिर आम आपको दिखार रहे कि इस तरीके से जो प्रचा जो राशन है वह भी पहुचा जा रहा है जिसमें अलग-אלग तरफिके की सामान है जो एक व्यक्ति परिवार में इस्तिमाल होता जिसमें तौ अदाल भी है चावल भी है और बह नमक तो टोत्व बदलती रहती है वालू तो रहते हैं साथ में कभी कुछ टेल है अच्छ जफाट अधिया है तो ही चीन होगा अभी रहती है कभी कुछ अ अलग अलग फिर वो थाक राते हैं एक दिन में इस तरह के बाठ देते हैं सब मिला करके पाँजार क्या स्पास कम से कंप अचंग प्लस हो जाता है तो आप देख रहें कि यह आप देखरें कि यह बटवाया जा रहा है इसमें प्रधान मंतरी नरेंद्र लगा हुआ है और खाना बात्ने के साथ पंजाये जा रहे हैं को कोई भी रोड़ ने पहुंचाद देंगे या मैं आगर उनको चाहिए तो खाना पहुचा देंगे अगर उनको खाग सामागरी चाहिए तो वही पहुचा देंगे लेकिन कोई रोट पर ना निकले यह अपील की जा रही है कैमरा परसंद रमेंद कुपार साओ के साथ माना शिर्वास तो लखनू न्यूस 24